Welcome back to Vishesh classes. तो जो आज हम लेक्चर करेंगे, जैसे कि ये HSSC gram sachiv और Canal Patwari के लिए preparation चल रही है, तो आज, आज हम देखेंगे कि जो haryana का फॉर्मेशन हुआ था एज ए सेपरेट स्टेट, मतलब एक अलग से कैसे बना था haryana, कैसे अलग हुआ, तो आज हम सारी उसकी हिस्ट्री पढ़ेंगे, ओरिजिन कैसे हुआ haryana का, तो हम ये सब देखेंगे। तो उससे पहले मैं आपको बताना चाहूँगी कि अगर आप HSSC gram sachiv और Canal Patwari के लिए अगर प्रैक्टिस कर रहे हैं तो mock test आप ज़रूर दें। उससे आपकी, आपको क्या होगा कि आपको टाइम एनालिसिस पता लगेगा और आप अपने सब्जेक्ट देख पाएंगे कि किस सब्जेक्ट में आप वीक हैं। तो उसके लिए एक बहुत अच्छी ऐप है, तो हम पहले उस ऐप की तरफ चलते हैं। Pariksha app है, आपको सिर्फ प्ले स्टोर पे जाना है और वहाँ पे Pariksha the success app type करना है। तो आप ऐसे ऐप पे करोगे, आपको नंबर से लॉगिन करना है, ठीक है। मैं डायरेक्ट आपको ऐप पे लेके जा रही हूँ जिसका नाम है Pariksha app, ठीक है। मैंने यहाँ पे ऑलरेडी haryana गवर्नमेंट सिलेक्ट किया हुआ है, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं कि मैं आप अपने और एग्जाम्स ऐड कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे ऑलरेडी haryana गवर्नमेंट का सिलेक्ट किया हुआ है, ठीक है। तो haryana गवर्नमेंट के सिलेक्ट करने के मुझे वही टेस्ट दिखेंगे जो मैंने haryana गवर्नमेंट के सिलेक्ट किए हैं। तो यहाँ पे मैं टेस्ट पे जाऊँगी। टेस्ट पे जाने के बाद हमें कौन सा, हम जिसकी तैयारी कर रहे हैं, चाहे वो htet है या फिर आप haryana GK या करंट अफेयर्स की भी कर रहे हैं तो वो भी कर सकते हैं, पुलिस की कर रहे हैं, किसी की भी। तो अभी हम किसकी कर रहे हैं, पटवारी और gram sachiv की, तो हम वहाँ पर जाएंगे, ठीक है। आपका यहाँ पे फ्री डेमो टेस्ट भी अवेलेबल है और बाकी आपके 25 टेस्ट भी यहाँ पर अवेलेबल हैं जो कि आप देख सकते हैं यहाँ पर, ठीक है। ये सब लाइव हैं तो आप इनको एक्सेस कर सकते हैं। आपको यहाँ पर जाना है पटवारी एंड gram sachiv पे और आपको क्या करना है, आप पहले यहाँ पे डेमो टेस्ट देख सकते हैं। मैं आपको ऑलरेडी यहाँ पे इसकी क्वालिटीज़ बता चुकी हूँ कि क्या यहाँ पे आपको सब्जेक्ट वाइज एनालिसिस मिलेगा, आपको यहाँ पे फ्री डेमो टेस्ट मिल रहा है, आप यहाँ पे टाइम एनालिसिस कर पाएंगे, आप, आप देख पाएंगे। सबसे बड़ी बात, आपको यहाँ पे रैंकिंग मिलेगी और ये आपकी खुद की लैंग्वेज में है, Hindi, English, Tamil, Bengali, other other languages में ये है, ठीक है। तो अगर आपको ये कोर्स चाहिए तो आपको यहाँ पे अनलॉक कोर्स करना है और आपको हमारा कोड क्या यूज़ करना है, VC50, ठीक है। जैसे ही आप यहाँ पर अप्लाई करेंगे, अप्लाई हो गया और आपका जो कोर्स थ्री, थ्री हंड्रेड का था वो वन फोर्टी नाइन का हो गया। तो आपको वन फिफ्टी में ट्वेंटी फाइव टेस्ट मिल रहे हैं, विच इज़ वेरी कन्वीनियंट। देखो क्योंकि एग्ज़ाम बहुत पास आ रहा है तो ये आप, ये आपको आपके mock test देने में बहुत हेल्प करेगा। तो मैं आपको ये ज़रूर रिकमेंड करूँगी, पर पहले रिकमेंड करूँगी कि आप पहले डेमो टेस्ट देख के देखिए और अगर आपको सही लगता है तो आप यहाँ पे ज़रूर हमारा कोड लेके आप, आप आपको बेनिफिट होगा तो आप वो कर सकते हैं, ठीक है। आपको उसके बाद कंटिन्यू एंड पे करना है तो आपके ये सब्सक्रिप्शन पे ऐड हो जाएगा और इसकी वैलिडिटी भी थ्री सिक्सटी डेज़ की, मतलब एक साल तक ये आपको मिलने वाला है, ठीक है। तो I hope आपको समझ में आ गया होगा। तो चलिए इस ऐप की हम अपनी वीडियो की तरफ चलते हैं। आप, आपको I think आपको समझ में आएगा। अगर कोई भी डाउट है तो आप डिस्क्रिप्शन पे या कमेंट करके मुझे बता सकते हैं और डिस्क्रिप्शन पे आपको यहाँ पे सबके लिंक मिल जाएंगे। Thank you. तो अभी हम चलते हैं अपने सिलेबस की तरफ।
तो I hope आपको सब समझ में आया होगा। अगर कोई भी डाउट है तो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और आप हमारा कोड VC50 use करके 50% अवेल कर सकते हैं, ठीक है। तो नेक्स्ट हम देखते हैं हिस्ट्री। हिस्ट्री में बोला है कि जब आप 1857 का रिवोल्ट हुआ तो ब्रिटिश गवर्नमेंट ने बहुत सारा पार्ट haryana का पंजाब में ही इंक्लूड कर लिया था, ठीक है। तो डिमांड जो सबसे पहले हुई वो लाला लाजपत राय जी ने की और अरुणा आसफ अली ने की 1907 में, ठीक है। फिर से जो सेपरेट स्टेट की रेज हुई फिर से जो 1926 में हुई, जिसमें ऑल इंडिया मुस्लिम लीग वालों ने की। तो 9 दिसंबर 1932 में दीन बंधु गुप्ता ने फिर से डिमांड करी सेपरेट स्टेट की और उसको कांग्रेस लीडर डॉक्टर पताबी का पताबी सितमरिया का मैया का वो भी मिला, सपोर्ट मिला, ठीक है। तो जो पार्टीशन से पहले मैप थे वो ऐसे थे, या जो आप ये देख सकते हैं कि पंजाब ऐसे, बिलासपुर, हिमाचल प्रदेश ऐसे यहाँ पे देख सकते हैं, ये 1951, 1954, ठीक है। अब आया कि डिमांड फॉर पंजाब प्रोविंस कि क्या हुआ कि haryana क्या पार्ट था पहले पटियाला का, ठीक है, ईस्ट पंजाब स्टेट यूनियन का, जब इंडिया को फ्रीडम मिला 1947 में। तो 1948 में जो मास्टर तारा सिंह है उन्होंने एक सेपरेट सिख स्टेट की डिमांड की, ठीक है, तो उसके उनके पेपर के थ्रू, जिसका नाम था अजीत। तो कम्युनिस्ट पार्टी जो पेप्सू है उन्होंने भी यही जो East India Patiala and East Punjab state union का जो पार्ट था haryana, तो उसमें उन्होंने इसी पार्टी ने क्या, इसी यूनियन ने क्या किया कि डिमांड की पंजाब प्रोविंस की, जो सपोर्टेड हुआ बाय पीपल, मतलब लोगों ने भी सपोर्ट किया कि हाँ ऐसा होना ही चाहिए। फिर सबसे पहले आया साचार फॉर्मूला, जिसमें क्या हुआ कि ये जो फर्स्ट अक्टूबर 1949 को आया, जिसमें जो पंजाब के सीएम थे उस टाइम पे भीमसेन साचार ने इंट्रोड्यूस किया इसको सॉल्व करने की कि हम क्या करते हैं लिंग्विस्टिक मतलब लैंग्वेजेस के बेस पे अलग कर देते हैं। तो इस फॉर्मूले के अकॉर्डिंग स्टेट को दो में डिवाइड कर दें, पंजाबी में और हिंदी में, ठीक है। जो पंजाबी एरिया होगा उसमें जो प्रेजेंट डे का होशियारपुर है, लुधियाना, बरनाला, ये सब इंक्लूड किए और ऑफिशियल लैंग्वेज इस रीजन की क्या रहती है, पंजाबी। और जो हिंदी एरिया जिसमें आज का जो प्रेजेंट डिस्ट्रिक्ट है हिसार, रोहतक, गुरुग्राम, कांगड़ा, करनाल और तहसील ऑफ जग जगाधरी और नारायणगढ़, ये होते। पर ये उस टाइम पे फॉर्मूला इम्प्लीमेंट नहीं हो चुका हुआ। साचार फॉर्मूला था, किसने किया, पंजाब के सीएम ने इंट्रोड्यूस किया। और इस फॉर्मूले में क्या था कि जो पंजाबी एरिया और हिंदी एरिया मतलब लैंग्वेज के बेस पे अलग करने को बोला, और यहाँ पे ये जो रीजंस आपको बताएंगे इंक्लूड करने को बोले, पर ये उस टाइम पे इम्प्लीमेंट नहीं हुआ। नेक्स्ट आया फिर स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन कमीशन, ये 29 दिसंबर 1953 में आया। इंडिया गवर्नमेंट ने खुद एक सेटअप किया कमीशन, किसकी चेयरमैनशिप के अंडर, सैयद फजल अली के, ठीक है, कि भाई सजेस्ट करो कि आप कैसे कर सकते हो स्टेट और उसको द बेस ऑफ लिंग्विस्टिक और मतलब लैंग्वेज और कल्चरल बेसिस पे। तो कमीशन ने अपनी रिपोर्ट प्रेजेंट की सितंबर 1995 में, पर रिजेक्ट हो गई कि नहीं कल्चर और लैंग्वेज बेसिस पे है तो हम अलग नहीं करेंगे। फिर आया रीजनल फार्मूला, 1956 में आया रीजनल फार्मूला जो सेंट्रल गवर्नमेंट ने खुद दिया। उन्होंने बोला कि जो जो साचार फार्मूला हमने फर्स्ट डिस्कस किया उसको थोड़ा सा एक्सटेंड किया। उसमें बोला कि क्या प्रोविज़न ऐड कर देते हैं of creating single legislative assembly and governor for both the, मतलब दोनों के लिए सिंगल लेजिस्लेटिव असेंबली और गवर्नर रहेगा। तो after seventh amendment of Indian institution in ये फिर जब सेवेंथ अमेंडमेंट हुआ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का 1956 में, ये फॉर्मूला फोर्स में आया। मतलब प्रोविज़न क्या क्या थे कि पंजाब बाइलिंगुअल स्टेट रहेगी will with Hindi and Punjabi as official language, मतलब वहाँ पे हिंदी और पंजाबी दोनों ऑफिशियल लैंग्वेजेस रहेंगी। जो इंटायर स्टेट होगा वो divided into Hindi and Punjab region with their own separate language, और जो माइनॉरिटी होंगे हर एक रीजन के उनको कंप्लीट सिक्योरिटी मिलेगी। तो पर ये भी फेल हो गया कि क्या जो 1956 में थे पंजाब सीएम प्रताप सिंह कायरो, उन्होंने सक्सेसफुली इम्प्लीमेंट नहीं किया नहीं किया रीजनल फार्मूला, उन्होंने जो रीजनल कमेटी थी उसकी पावर लिमिटेड कर दी, ठीक है। तो 1965 में अकाली दल सेंटर लीडर जो संत फतेह सिंह फतेह सिंह थे, उन्होंने अनाउंस किया पंद्रह दिन का हंगर स्ट्राइक कि भाई अलग करो स्टेट को, पंजाब को और haryana को अलग अलग करो। बट उन्होंने अपनी स्ट्राइक वॉर की वजह से पोस्टपोन की 1965 में। आफ्टर वॉर उन्होंने फिर से 25 डे की स्ट्राइक अनाउंस कर दी। तो जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया थे उन्होंने एक पार्लियामेंट्री कमेटी बनाई under the chairmanship of Hukam Singh, ठीक है। फाइनली जो ये कमेटी थी थर्ड मार्च नाइनटीन, इसने एक्सेप्ट करा सेपरेट स्टेट कमीशन को ऑन लिंग्विस्टिक बेसिस, और जो शाह कमीशन आया, recommended formation of Shah commission. अब शाह कमीशन देखते हैं कि क्या था कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने किया कि थ्री मेंबर, मतलब three member of Shah commission on twenty third April 1966, ये हेड, इसको हेड किया सुप्रीम कोर्ट जज जे सी शाह इंक्लूडिंग एस दत्त और एम एम फिलिप, ठीक है। इस कमीशन ने अपनी रिपोर्ट नाइन थर्टी फर्स्ट मई 1966 में दी, जिसने क्या किया कि inclusion of Kharar along with Chandigarh, Narayangarh and Jagadhri tehsil in Haryana along with other Hindi speaking area, मतलब कि जो खरड़ होगा और चंडीगढ़, नारायणगढ़ और जगा जगाधरी तहसील वो किस में होंगे, haryana में, और बाकी जितने भी हिंदी स्पीकिंग एरिया है। पर एस दत्त इसके फेवर में नहीं थे कि इंक्लूजन ऑफ haryana की चंडीगढ़ और खरड़ खरड़ की haryana में इंक्लूजन की जाए। पर फिर फॉर्मेशन कैसे हुआ कि जो रिकमेंडेशन आई शाह कमीशन की उसने अप्रूव कर लिया, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने अप्रूव कर दिया Punjab reorganisation bill on 18 September 1966। तो ये डिसाइड हुआ कि as per article 21 both state of Haryana and Punjab दोनों की सिंगल कॉमन हाई कोर्ट होगी, जिसको हम पंजाब और haryana हाई कोर्ट बोलेंगे। Haryana एक was formed as seventeenth state of India on first November 1966 under eighteenth amendment of Indian constitution. और at the time of formation जब सात ही डिस्ट्रिक्ट थे, हिसार, करनाल, गुरुग्राम, रोहतक, जींद, अम्बाला और महेंद्रगढ़।
तो फिर उसकी अलग से फॉर्मेशन हुई। तो at the time of formation Hisar largest था और जींद स्मॉलेस्ट डिस्ट्रिक्ट था haryana का। श्री धर्मवीर को first governor of Haryana appoint किया गया और पंडित भगवत दयाल शर्मा को फर्स्ट चीफ मिनिस्टर। ये भी आ जाता है कई बार फर्स्ट चीफ मिनिस्टर क्या था और, अ, फर्स्ट गवर्नर कौन थे। तो श्री धर्मवीर फर्स्ट गवर्नर थे और भगवत दयाल शर्मा, पंडित, अ, पंडित भगवत दयाल शर्मा क्या थे, अ, first chief minister of Haryana. तो मैप क्या हो गया आफ्टर पार्टीशन ऐसे कि चंडीगढ़ दोनों की कॉमन कैपिटल हो गई, पंजाब, haryana, दिल्ली और हिमाचल प्रदेश ऐसे। और तो ये कंप्लीट हो गया। एक बार हम फिर से एक बार रिवाइज कर लेते हैं कि क्या है। देखो सबसे पहले कि वो क्या था कि हमारे पास क्या आए थे कि डिमांड हुई पंजाब प्रोविंस की कि haryana पहले किसका पार्ट था, पटियाला और ईस्ट पंजाब यूनियन का, जब इंडिया को फ्रीडम मिला, ठीक है। 1948 में, अ, तारा सिंह ने डिमांड किया कि एक सेपरेट सिख, सिख स्टेट बना दो, पर वो नहीं हुआ। फिर आया सबसे सही साचार फॉर्मूला, मतलब जब फर्स्ट बहुत, अ, मेजर लेवल पे हुआ, जब पंजाब, अ, सीएम भीमसेन साचार ने इंट्रोड्यूस किया कि आप लिंग्विस्टिक बेस पे कर दो, पर ये भी नहीं हुआ। तो स्टेट ऑर्गेनाइजेशन कमीशन आया, उसने बोला कि कल्चरल बेसिस पे करो, पर इस कमीशन ने जो अपनी रिपोर्ट की वो भी रिजेक्ट हो गई। फिर आया रीजनल फॉर्मूला कि आप, अ, क्या करो कि पंजाब को, अ, बाइलिंगुअल स्टेट कर दो, हिंदी और English official language, entire state Hindi और पंजाब रीजन में डे-, हो जाएगा और माइनॉरिटीज़ को हर एक रीजन से सिक्योरिटी मिलेगी। पर ये भी हो गया क्योंकि इसमें कुछ, अ, वो थे कि कब कुछ कम, अ, कम पावर नहीं दी गई। हाँ, फिर अकाली दल, अ, लीडर ने 15 देर स्ट्राइक रखी, फिर उन्होंने वॉर के बाद फिर से स्ट्राइक रखी। तो फाइनली एक कमीशन आया, शाह कमीशन, जिसने अपनी रिपोर्ट की कि जिसमें जगाधरी, नारायणगढ़ और चंडीगढ़ को किस में इंक्लूड किया जाएगा, haryana में। पर एस दत्त फिर भी इसके फेवर में नहीं थे। पर फिर भी जब फॉर्मेशन हुआ तो यही किया गया कि चंडीगढ़ को हम कॉमन कैपिटल रखेंगे और दोनों का हाई कोर्ट एक ही होगा, जिसको पंजाब और haryana हाई कोर्ट बोला जाएगा। तो फर्स्ट नवंबर 1996 को under eighteenth amendment of Indian constitution में किसको इंक्लूड किया गया, haryana को, और वो क्या था, सेवनटीन्थ स्टेट ऑफ इंडिया, ठीक है। तो ऐसे haryana का एज ए फॉर्मेशन हुआ। तो श्री धर्मवीर फर्स्ट गवर्नर थे haryana के और Pandit Bhagwat Dayal Sharma first chief minister थे। तो ये सब था origin of haryana का। अगर आपको कोई भी डाउट है, कुछ भी पूछना है और अगर कोई पर्टिकुलर टॉपिक है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं, और अगर आपको कुछ समझ नहीं आया तो वो भी मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं। ये HSSC gram sachiv या फिर haryana के किसी भी, अ, किसी भी एग्ज़ाम के लिए आपको ये हेल्पफुल रहेगा। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो do share with your friends and family. मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। और ऐप का और इन सब का बाकी जो हम लेक्चर अपलोड कर रहे हैं कंप्यूटर्स के भी या किसी के भी, तो वो हमने, अ, लिंक सब डिस्क्रिप्शन पे डाल दिए हैं, वहाँ से आप जाके देख सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.